सबी को गुद इवनिंग यहाँ बच्चे नहीं हैं, तो लगता है मैं शेयर कर सकता हूँ मेरा शिक्षा का अनुभव लोग मुझसे पूछते हैं आपकी साधना क्या है? तो मैं अक्सर उनसे कहता हूँ मेरी इकलौती साधना ये रही है कि मैंने खुद को अनपड़ रखा है क्योंकि जब मैं पहली बार स्कूल गया तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्यों जा रहा हूँ शायद बड़े लोगों ने बस मान लिया था कि बच्चों को स्कूल जाना ही चाहिए कोई भी व्यक्ति ये नहीं बताना चाहता कि आपको इस जगा पर जाने की जरूरत क्यों है इस जगा में ऐसा क्या खास है कि हमें जाना ही पड़ेगा वो कुछ बोलतो रहे थे पर उन बातों का मेरे लिए कोई मतलब नहीं था तो मेरे समय के शिक्षा मैं वहाँ के बल तभी जाता था जब वाकई जरूरी होता था और जब भी मैं वहाँ गया तो मेरी मुख्य समस्या ये थी कि मुझे हमेशा लगता था कि लोग ऐसी बाते कर रहे हैं जो उनके लिए माइने नहीं रखती है मैंने इस चीज को हमेशा बनाय रखा है कि मुझे इससे मतलब नहीं है कि कोई कितनी बक्वास कर रहा है अगर वो चीज उनके लिए कुछ माइने रखती है तो मैं उसे पूरी तरह सुनूंगा चाहे वो कितनी भी बेतु की बात हो लेकिन उस व्यक्ति के लिए कुछ माइने रखती है तो मैं सुनने को तयार हूँ अगर उसके लिए ही माइने नहीं रखती जो बोल रहा है तो मुझे समझ नहीं आता कि मैं क्यों सुनूँ और मुझे स्कूल में हमेशा ऐसा लगता था कि टीचर्स ऐसी बाते कर रहे हैं जो उनके लिए कोई माइने नहीं रखती तो मेरे कान कभी उनकी बात नहीं सुनते थे तो मेरी शिक्षा के बारे में जितना कम कहा जाए उतना बहतर है और जब मैं लगबख 17 साल का था मैंने फैसला किया कि मैं अपने आपको शिक्षित करूँगा क्योंकि कॉलेज जाने का कोई मतलब नहीं बनता था और ये आज की तरह नहीं था ये सबैटिकल का विचार और ये वो नहीं होता था आप डॉक्टर बनने की दौड में होते थे अगर नहीं बन पाते तो आप इंजिनियर बन जाते हैं केवल यही दो विकल्प आपके पास होते थे तो जब मैंने जब मैंने पास किया तब इसे पी उसी कहा जाता था बारवी कक्षा को और मैंने कहा मैं कॉलेज नहीं जा रहा हूँ परिवार में जो भयानक प्रतिक्रिया हुई वो अविश्वस नहीं था फिर मैंने सोचा ठीक है अच्छा होता अगर मैं फेल हो जाता क्योंकि मैं पास हो गया और कह रहा हूँ कि मैं युनिवर्सिटी नहीं जा रहा इससे इतनी हैरानी और ऐसा लगा जैसे परिवार में कोई तराजदी आ गई हो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो इतना परिशान क्यों हो रहे थे क्योंकि वैसे भी मैं कुछ सीख नहीं रहा था मैं बस आ जा रहा था और बस पासिंग मार्क्स लेकर आगे बढ़ रहा था तो ये एक साल मैंने कॉलेज की जानते हैं मैसूर युनिवर्सिटी में एक बहुत अच्छी लाइब्रेरी है मैंने अपना पूरा एक साल वहां बिताया हर दिन सुभा नौ बजे लाइब्रेरी खुलती थी मैं वहां होता था वो रात को आड़ बजे बंद करते थे उन्हें मुझे बाहर निकालना पड़ता था एक साल में मैंने लगबग हर चीज पढ़ी जैसे विज्ञान, इतिहास, भूगोल, साहित्य, लगबग हर चीज पॉपुलर मेकैनिक से लेकर होमर तक जो भी मेरे सामने आया मैंने सब कुछ पढ़ लिया ये पूरा एक साल क्योंकि अचानक मैं परिवार में एक तरह का दुश्मन बन गया था क्योंकि मैं कॉलेज नहीं गया था बाके सब पढ़ लिक रहे थे और तुम कॉलेज नहीं जा रहे हो और तुम पास हो गए हो, फिर भी नहीं जा रहे हो तो सुबह मैं भर पेट नाश्ता करके चले जाता था इस पूरे साल मैं बिना लंज के रहा मैं रात को वापस घर आकर डिनर करता था पूरे एक साल तक जब मैं यंग था तो मैं हमेशा भूखा रहता था मैं हर समय भूखा रहता था लोगों के लिए ये समझना आसान नहीं होगा कि मेरे लिए ये कितना कठिन था कि मैं एक साल तक वहाँ बिना खाय बैठता रहा और जो चाहा वो पढ़ता रहा तो मैंने सोचा मैं खुद को शिक्षित करूँगा शायद मेरी ज्यादतर पढ़ाई मेरे जीवन के उसी हिस्से में हुई थी मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जिसे आप खुद खोचते हैं वो आप कभी नहीं भूलेंगे जो आप पर थोपा जाता है वो कभी आपके जीवन में काम नहीं आएगा तो जब हमने जब मैंने तय किया कि हमें एक स्कूल शुरू करना चाहिए तो लोग हैरान हो गए सद्गुरू आप मैंने का हाँ लेकिन यह स्कूल अलग होना चाहिए और मैंने उनसे लगातार कुछ दिनों तक बात की कुछ लोग जो हमारे साथ शामिल थे कि स्कूल कैसा होना चाहिए मुझे अच्छी तरह याद है मैं च्छाटी कक्षा में था भारत के राष्ट्रपती की मृत्य हो गई और हम स्कूल गए और उन्होंने छुटी घोशित कर दी वो एक अच्छी चीज थी है ना अगर ये छुटी वाले दिन हुआ होता तो अलग बात थी लेकिन आप स्कूल गए और पता चला कि आज स्कूल नहीं है और दो दिन तक स्कूल नहीं है तो हम बाहर बैठे और यूही चर्चा कर रहे थे और हमने सोचा कि अगर प्रधान मंतरी मरते हैं तो क्या होगा अगर मुख्य मंतरी मरते हैं तो क्या होगा हमने सच मुझ पूरे कैबिनट को माड डाला हमें कितनी छुटियां मिलेंगी इस साल तो स्कूल इतनी भयानक जगा क्यों बन गई है जिस तरह से हम इसे चला रहे हैं उसमें कुछ गलत है क्योंकि शिक्षा मिरा मतलब हम लोगों को क्यों शिक्षित कर रहे हैं उसे भी देखना चाहिए वो कहीं ज्यादा गहन चीज है लेकिन मूल रूप से जब हम शिक्षा देते हैं शिक्षा प्रणाली का अंतिम छोर वो एक मानवी पहलू है अगर वो मानवी पहलू गायब है तो मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा वहां बैट कर किसी की ऐसी बातों को सुनेगा जो खुद बोलने वाले के लिए ही कोई माईने नहीं रखती क्योंकि माता पिता उन पर दबाव डालते हैं अगर तुम स्कूल नहीं जाओगे तो अपनी आजीवी का नहीं चला पाओगे तुमारे साथ ये होगा वो होगा अगर तुम स्कूल जाओगे तो मैं तुमें अमेरिका भेज़ दूँगा ये सब बकवास बाते हैं खुद को वाकई शिक्षित करने के लिए नहीं जाते तो जब हमने ये स्कूल शुरू किया तो जब मैंने उनसे बात की कि स्कूल कैसा होना चाहिए तो हमारे टीचर्ज ने का सद्गुरू ये एक बड़ा विजन है लेकिन ये कैसे जाने कि हम इसे पूरा भी कर रहे हैं मैंने कहा देखिए ये एक आवासी शुरू है मैंने कहा चार महीने वो हमारे साथ रहते हैं चार महीने के अंत में जब वो अपनी छुटियों के लिए घर जा रहे हो अगर बच्चे घर जाते समय रो रहे हैं तो इसका मतलब है आप अच्छा कर रहे हैं। अगर वो स्कूल के लिए वापस आते समय रो रहे हैं, मतलब हम अच्छा नहीं कर रहे हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, आज आप ये ईशा होम स्कूल में देख सकते हैं, जब वो जा रहे होते हैं, तो वो रोते हैं, छुट्टिया खत्म होने से पहले, आठ दिन, दस दिन पहले ही बच्चे वापस आ जाते हैं, स्कूल को तयार करने के लिए, तो ये अच्छा है, वो अपने बच्चों को इस तरह टॉर्चर कर रहे हैं, क्या पाने के लिए, किस उद्देश्च से?